पिछले डेढ़ सालों से दुनिया भर में कोरोना वायरस ने तबाही मचा रखी है। लाखों लोगों की मौत हुई तो वहीं कई देशों की इकॉनमी दसियों साल पीछे चली गई है। लेकिन अब बीते कुछ महीनों से लॉन्ग कोविड भी लोगों को ज़िंदगी को बुरी तरह से प्रभावित कर रहा है। लॉन्ग कोविड यानी कोरोना से ठीक होने के बाद भी कई शारीरिक परेशानियों से जूझना। लॉन्ग कोविड किस उम्र के लोगों को ज़्यादा प्रभावित कर रहा है और क्या वैक्सीन के ज़रिए इससे निपटा जा सकता है? क्या ये बच्चों पर भी असर कर रहा है? इन सब बातों की पड़ताल आज कवर स्टोरी में। भारत में अब तक कोरोना वायरस से बचने के लिए वैक्सीन की छिहत्तर करोड़ से ज़्यादा डोज लगाई जा चुकी है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भी भारत के वैक्सीनेशन प्रोग्राम की तारीफ़ की है। कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जन्मदिन है। खबरों के मुताबिक सरकार का प्रयास है कि कल रिकॉर्ड संख्या में वैक्सीनेशन हो। इन तमाम कोशिशों के बावजूद भारत के वयस्कों की एक बड़ी आबादी है जिसे अब भी वैक्सीन की दोनों डोज नहीं लगी है और ऐसे लोग लॉन्ग कोविड की जद में हैं। लॉन्ग कोविड यानी कि कोरोना से रिकवर होने के बावजूद मरीज़ लंबे वक्त तक कई किस्म की शारीरिक परेशानियों से जूझता रहा है। डॉक्टर्स कहते हैं कि कई युवाओं में भी लॉन्ग कोविड के लक्षण देखे जा रहे हैं। ब्रिटेन में डॉक्टर्स युवाओं को उन लोगों के बारे में बता रहे हैं जो पहले एकदम स्वस्थ थे, लेकिन अब लॉन्ग कोविड से जूझ रहे हैं। मकसद है युवाओं को वैक्सीन लगाने के लिए प्रेरित करना। 20 साल की मेगन हिगिंस उन्हीं में से एक हैं।
My actual, I was diagnosed with
6 जनवरी को मुझे पता चला था कि मैं कोविड पॉजिटिव हूँ। ये दिन मेरे दिमाग में छप गया है। मुझे लगता था कि मैं खुशकिस्मत हूँ जो दो सप्ताह के लिए ही बीमार रही और फिर अपनी सामान्य ज़िंदगी में वापस आ गई। मैं सोचती थी कि मैंने दो सप्ताह उस बीमारी से लड़ने में लगाए तो स्वाभाविक है थोड़ी थकान तो होगी ही, लेकिन महीने दर महीने बीतते गए। मैं बेहतर महसूस कर ही नहीं पा रही थी। मैंने अपनी फिटनेस को बनाए रखने के लिए कई चीज़ें की, पर सब बेकार। मेरी हालत और ख़राब हो गई। मैं हॉर्स राइडिंग करती थी, मैं दौड़ लगाती थी, अपने पालतू कुत्ते के साथ टहलने भी जाती थी, मैं स्कूल में काम करती थी, लेकिन फिर बच्चों को कसरत कराते वक्त मैं अपने पैर तक नहीं छू पाती थी। मैं शारीरिक तौर पर कुछ भी करने पर जल्दी थक जाती हूँ।
I was so tired just doing anything physical.
जैसे जैसे दुनिया भर की सरकारें लॉकडाउन प्रतिबंधों में ढील दे रही हैं, स्कूल खुल रहे हैं, इससे ये सवाल उठता है कि बच्चों के लॉन्ग कोविड से प्रभावित होने की कितनी आशंका है। इस पर दुनिया में हो रही सबसे बड़ी रिसर्च में पाया गया है कि बच्चों में लॉन्ग कोविड होने का जोखिम हमारी आशंका से काफ़ी कम है। शोधकर्ताओं ने इंग्लैंड में 11 से 17 साल के कोरोना पीड़ित बच्चों का सर्वे किया और पाया कि सिर्फ़ 2 से 4 फ़ीसदी बच्चों को 15 हफ़्ते बाद भी कोविड के लक्षण आए। लेकिन ऐसा क्यों है कि कुछ लोग जो युवा और स्वस्थ भी हैं, उन्हें दूसरों की तुलना में लॉन्ग कोविड हो रहा है? ब्रिटेन के एक लॉन्ग कोविड क्लिनिक में काम करने वाले डॉक्टर अमिताभ बैनर्जी ने से हमने यही समझने की कोशिश की।
We know that there are so-called post-viral syndromes after most commonly influenza.
हम ये जानते हैं कि आमतौर पर इन्फ्लुएंजा के बाद पोस्ट वायरल सिंड्रोम होते हैं।
And, and even after uh, other viruses such as you know, glandular fever, there are long-term.
यहाँ तक कि दूसरे वायरस जैसे जैसे ग्लैंडुलर फीवर के बाद भी कई लोगों में लंबे समय तक असर दिखता है। इसलिए हमें लगता है ये आपकी प्रतिरक्षा तंत्र और उसके असर का कॉम्बिनेशन है।
So we think this is a combination of immune response, uh, inflammation, but the reality is we are still trying to understand
हम अब भी यही समझने की कोशिश कर रहे हैं कि कई लोगों में लॉन्ग कोविड के लक्षण क्यों दिखते हैं। बहुत ज़्यादा बीमार होने के उलट, जहां हमें पता होता है कि कोई उम्रदराज है, डायबिटिक है, तो आपको लॉन्ग कोविड का ज़्यादा खतरा है।
acute illness, ICU admission, mortality, where we know that older, having chronic such as diabetes,
लेकिन वो लोग जिन्हें कोविड की वजह से अस्पताल में भर्ती होने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी, जो युवा हैं, वो भी इसका शिकार हो रहे हैं।
long COVID, even people non-hospitalized, even people without those illnesses, even people who are younger, seem to be being affected.
जबकि उन्हें पहले भी कोई बीमारी नहीं है, यानी उनकी इम्यूनिटी भी कम नहीं थी।
There are, as I've said, people who have not got underlying diseases or
जो लोग काफ़ी खेलकूद करते थे वो सीढ़ियां चढ़ने में भी थक जा रहे हैं। लेकिन ऐसे बहुत से लोग समय के साथ ठीक भी हो जाते हैं।
um, reduce their immunity.
लेकिन जितने बड़े पैमाने पर युवाओं में लॉन्ग कोविड हो रहा है वो हैरान करने वाला है और हमें इसे जल्द समझने की ज़रूरत है।
Who previously athletes who now uh, you know, are uh, getting tired going up the stairs.
अब लॉन्ग कोविड के लक्षणों को समझने की कोशिश करते हैं। कैसे ये कोविड संक्रमण ठीक होने के बाद भी लंबे समय तक लोगों को परेशान कर रहा है। ब्रिटेन के नेशनल हेल्थ सर्विस के मुताबिक लॉन्ग कोविड के लक्षणों में शामिल है ज्यादा थकान, सांस लेने की तकलीफ, दिल की धड़कन तेज होना, सीने में दर्द या फिर जकड़न होना, यादाश्त कमजोर होना, ध्यान लगने में तकलीफ, मुंह के स्वाद और सूंघने की शक्ति कम होना भी इसके लक्षण हैं। और साथ ही थकान, जोड़ों का दर्द, सामान्य गतिविधियों जैसे चलने तैरने के लिए भी स्टेमिना ना होना भी इसके लक्षण हैं। इसके अलावा कुछ दिमागी लक्षण भी हैं जैसे हेलुसिनेशन, नींद में कमी, सुनने और देखने की शक्ति पर असर, याददाश्त कमजोर और बोलने में दिक्कत होने की भी बात सामने आई है। लेकिन नई शोध से पता चला है कि वैक्सीन की दोनों डोज लगवाने वालों में लॉन्ग कोविड का खतरा आधा हो जाता है। हालांकि ज्यादातर लोग लॉन्ग कोविड से प्रभावित नहीं होंगे, लेकिन फिर भी क्या ये चिंता की बात है? कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि लॉन्ग कोविड का असर ना सिर्फ स्वास्थ्य सेवाओं पर पड़ेगा बल्कि इससे देश की अर्थव्यवस्था का भी नुकसान होगा। कैसे, बता रहे हैं doctor Amitabh Banerjee।
At the societal level, whether it's India or the UK or the US, we're all so focused on hospitalization, ICU admission,
पिछले एक साल से सामाजिक स्तर पर, फिर चाहे वो भारत हो या ब्रिटेन, हम सब कोरोना की वजह से अस्पताल में भर्ती होने, आईसीयू में भर्ती होने या मौतों पर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं।
from the virus last year.
लेकिन कोरोना से लंबे समय तक होने वाले असर के बारे में हमने नहीं सोचा।
Haven't been able to,
लेकिन वास्तव में हमें इस बारे में सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि ना सिर्फ लोगों को इससे परेशानी हो रही है, बल्कि इसका प्रभाव देशों की अर्थव्यवस्था पर भी हो रहा है।
but actually we need to be thinking about that. Not only is it causing uh, suffering, it's also having an impact on the economies of our
जनसंख्या के लिहाज से ये स्वास्थ्य सेवाओं में हो रहे खर्च पर असर डाल रहा है। अस्पतालों में, क्लिनिक्स में कितने टेस्ट हो रहे हैं, व्यक्तिगत स्तर पर भी इसका प्रभाव हो रहा है।
population level. It's it's affecting how much healthcare is how many are being done,
भले ही आप अस्पताल में एडमिट ना हो रहे हों, लेकिन इस बीमारी से होने वाली थकान, याददाश्त कमज़ोर होने की वजह से लोग महीनों तक अपने सामान्य कार्य पूरा नहीं कर पा रहे हैं।
um, whether people are able to reopen their normal cardiology
इसमें आपकी नौकरी, घर से काम, किसी की देखभाल करना सब शामिल है।
At the individual level,
मुझे लगता है जिन मरीजों से हम मिले हैं वो सब ऐसी परेशानियों से गुजर रहे हैं जिनके बारे में हमने कभी नहीं सोचा, क्योंकि इस वक्त जो हमारे पास इस बीमारी का इलाज है वो ये है कि आपको कोविड संक्रमण ना हो।
even though the, the fatigue,
लेकिन ऐसा कोई इलाज अब तक नहीं है जो ये सुनिश्चित करे कि आपको लॉन्ग कोविड ना हो।
job, caring,
इसके लिए कई शोध और शुरू हो रहे हैं और कुछ चल भी रहे हैं।
uh, the things that you do for recreation, from, you know, running to swimming.
और विशेषज्ञों का यह भी कहना है कि लॉन्ग कोविड ना सिर्फ लोगों को निजी तौर पर प्रभावित करेगा, बल्कि इससे पूरा देश और समाज प्रभावित होंगे। जानते हैं कैसे?
We've been so focused on acute effects of the now we are measuring cases,
अब भी हम संक्रमित होने वाले मरीजों, अस्पताल और आईसीयू में भर्ती होने वाले मरीजों और मौतों की संख्या पर फोकस कर रहे हैं, लेकिन लॉन्ग कोविड की तरफ लोगों का ध्यान ही नहीं है, जबकि ये हमारे रडार में होना चाहिए।
in ICU in other countries, but long COVID is not on the and it should be, because this represents the more chronic, long tail pandemic that's going to affect us at individual level, population level, system level for many months.
ये हमें निजी तौर पर, समाज के तौर पर और देश के तौर पर आने वाले कई महीनों तक प्रभावित करता रहेगा। लॉन्ग कोविड से प्रभावित लोग अपनी पूरी क्षमता से काम नहीं कर पा रहे हैं और उनके बार-बार टेस्ट करने की, इलाज करने की जरूरत पड़ेगी। उनकी दवाइयों पर खर्चा होगा, हेल्थ केयर सिस्टम पर भार बढ़ेगा और कुल मिलाकर तमाम तरह की लागत बढ़ेगी जो इकॉनमी पर बुरा असर डालेगी।
I say that because
यानी लॉन्ग कोविड भी पूरी दुनिया के लिए एक बड़े खतरे के तौर पर सामने आ रहा है। मतलब कोरोना से रिकवर होने के बाद भी कई लोग राहत की सांस।